कोरोना का वाइरस दिखा रहा है असर हिली में पाँचमी क्लास तक के सभी स्कूर बंद पूरे देश में अब तक 25 से ज्यादा मरीज कोरोना वाइरस से मुक्ति के लिए हवन पूजा पाट अब वाइरस से दुनिया के कई देशों में लोगों की सांसें अटकी हुई है उन देशों में एक देश अपना हिंदुस्तान भी है जहां हर रोज कोरोना वाइरस के संदिक्त मरीजों की तादाद बढ़ती जा रही है घर से दफ्तर तक लोगों को अलर्ट कराये जा रहा है लोग आसकर मास्क लगा के आ रहा हैं दिलों में देशत बैटी हुई है कोरोना वारेस की जादर लोग मास्क लगा रहा है कम से कम पबलिक आ रही है तो हम महराष्टर से आयो है लेकिन सरकार के तरफ से पूरी आड़वाईस जारी हुई है इसलिए अपने आप सुरक्षा रखना ज़रूरी है जब यहां पहुंचा तो इनन चेकिंग की मुझे बहुत अच्छा लगा यह चेकिंग होनी चाहिए मतलब जहां यह चेकिंग नहीं होती है हम बुरा हाल है यहां चेकिंग हो रही है हमें कोई पता नहीं है इसलिए दिल्ली में पांचमी तक के सभी स्कूल 31 मार्च तक बंद कर दिये गए हैं इसलिए जमू के अस्पताल में कोरोना के दो संदिक्त भरती कराए गए हैं कया के मेडिकल कॉलेज में भी कोरोना का एक संदिक्त भरती है तमिलाडू में कोविड-19 के चार संदिक्त मरीज अस्पताल में भरती कराए गए हैं करनाटक के बीदर में भी तीन लोगों में कोरोना की लक्षन पाए गए हैं अलगी अच्छी बात ही है कि दुनिया के दूसरे कई देशों में जिस तरह से करोना वाइरस का कहर बढ़ा उस हिसाब से भारत में काफी नहीं अंत्रण है लेकिन सरकार की कोशिश इसके मुकम्मल इलाज की है भारत में अलग-अलग राज्यों अलग-अलग शेहरों में करोना वाइरस के मरीजों की संख्या ना बढ़ है इसके लिए प्रयास जारी है करोना वाइरस से लोगों में डर है लेकिन उससे ज्यादा बचाव और सावधानी बरतने पर जोड़ दिया जा रहा है अपने अस्तर पर तमाम सरकारें इस से बचने के लिए अलर्ट जारी कर रही है क्योंकि बाकी के एक्ञाम चल रहे हैं तो उसमें अभेर करना हमारा सबसे प्राहें कर चलना है करोना से बचाव के लिए पूरे में लैब तैयार वहीं दूसरे कई शहरों में कोरोना पर वार के लिए जबरदस्त तैयारी चल रही है आगरा के ताजमहल में विदेशी टुरिस्टों की thermal screening हो रही है विदेश से आने पर हर शक्स की screening हो रही है उधवार को उन्चास लोगों की screening की गई जिसमें 잡्थाइस लोगों की सैंपल लखनव की लैब में भेजे गए है दूसरे देशों से आए हैं और Thermal Girl, यानि ये Infrared Gun का इस्तमाल करके तापमान नापने की कोशिश औही है, ये देखे, ये तस्वीरे ये परशासन हितियात बढ़ता हुआ है और Thermal Gun का इस्तमाल करके ये देखा जा रहा है कि क्या किसी सहलानी को बुखार है, किया कहीं पर तापमान बढ़ा है और उसके बाद फिर टेस्ट के लिए रेकमेंड किया जाएगा अब भी हम लोग यहां पर स्क्रीनिंग कर रहे हैं किसी भी परसन के लिए कहीं वो डिसीज है या नहीं है अगर किसी को प्रॉब्लम है तो हम उसको आइसलेट करेंगे यहां से इस वक्त कोरोना पर हमले के लिए मुस्तैदी साफ साफ दिख रही है यह पैगाम लोगों तक पहुंच रहा है कि अगर साफधानी बढ़ती गई तो कोरोना को ठक हार कर अपनी मौत मरना होगा और सुरक्षित रहेगा हिंदुस्तान आगरा से अशुतोष मिश्रा के साफ शरतकुमार जैपुर